प्रियंका वाड्रा ने 101 ब्राह्मणों के साथ मां नर्मदा का पूजन अर्चन किया, महिलाओं को लेकर बड़ा ऐलान किया। प्रियंका वाड्रा ने महाकौशल क्षेत्र में आने से कांग्रेस कार्यकर्ताओं में एक अलग ही उत्साह नजर आया। वहीं प्रियंका वाड्रा ने शिवराज सिंह चौहान व भाजपा सरकार को आड़े हाथ लेते हुए कहा कि हमें मध्य प्रदेश की जनता ने स्पष्ट बहुमत दिया था। कांग्रेस के लिए चुनावी आगाज रहा है। 2018 में भी राहुल गांधी ने मां नर्मदा का पूजा कर शंखनाद किया था। वहीं प्रियंका वाड्रा की सभा में राज्यसभा सांसद विवेक तंखा ने कहा कि प्रदेश में जबलपुर में कैबिनेट मीटिंग शहर में सिर्फ कमलनाथ सरकार में हुई थी। उस दौरान 3000 करोड़ के बजट पारित हुए थे, जो कि भाजपा सरकार ने कैंसिल करा दिया था। मजाकी लहजे में कहा कि अगर अब सरकार बनती है तो अगली मीटिंग जबलपुर में होगी, नहीं तो मैं आपके कार्यालय के समक्ष धरना दूंगा। नर्मदा में अवैध उत्खनन को लेकर किया गया विरोध पर कहा गया कि मां नर्मदा जीवनदायिनी है। जिस प्रकार से लोग भाजपा सरकार में अभी उत्खनन कर रहे हैं और मां नर्मदा जी को खंडित करने में लगे हुए हैं। पांच साल में दस हजार नौकरियां। तनखा जी ने कमलनाथ से कहा कि अगर सरकार कांग्रेस बनाती है तो युवाओं के लिए पांच साल में दस हजार नौकरियां देनी होगी। स्वास्थ्य की व्यवस्थाओं को लेकर सरकार को आड़े हाथों लिया। मध्य प्रदेश की संस्कारधानी जबलपुर में कांग्रेस राष्ट्रीय महासचिव श्रीमती प्रियंका गांधी, पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ एवं विधायक तरुण भनोट, विधायक संजय यादव, विधायक लखन घनघोरिया एवं और भी कांग्रेस जन उपस्थित रहे।
जी, आज प्रियंका गांधी जी आई थी, हमारी राष्ट्रीय जो महासचिव हैं, इन्होंने कहा है कि जो हमारी नारी सम्मान योजना चल रही है, तो उनका कहना है कि कांग्रेस पार्टी जैसे ही हमारी सरकार में आएगी, जब ये आप देख सकते हैं छह महीने बाद चुनाव है, तो जो नारी सम्मान योजना का जो फॉर्म विभिन्न जो देश में क्या है पूरे प्रदेशों में और ब्लॉक्स में भर रहे हैं और इसका रुझान बहुत अच्छा आ रहा है। महिलाएं बहुत आके मतलब वो जानती हैं कि हमको आज पाँच साल अगर ये सरकार बन जाएगी तो पंद्रह सौ रुपये महीना मिलेगा ही मिलेगा और साथ साथ जो गैस सिलेंडर आज जो साढ़े ग्यारह सौ का मिल रहा है वो पाँच सौ रुपये का मिलेगा। तो ये बहुत अच्छी एक योजना है जो जिनका जो कमलनाथ जी कह रहे हैं कि ये मेरा मतलब वचन मतलब कथन नहीं है, ये मेरा वचन है कि मैं इसको करूंगा पूरा, कथन है मेरा।
ठीक है, आज कैसा लगा मैडम जी?
आज बहुत अच्छा लगा। ये हमारे क्षेत्र के सभी जबेरा क्षेत्र के लोग आए हैं, दमोह क्षेत्र के लोग आए हैं, पूरी महिलाएं आई हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। और निश्चित इन लोगों को विश्वास है कि आगे वाले जो चुनाव होने वाले हैं उसमें निश्चित तौर पर कांग्रेस पार्टी जीत कर आएगी और आदरणीय हमारे कमलनाथ जी मुख्यमंत्री बनेंगे।
ठीक है, बहुत।
अशोक पटेल की रिपोर्ट।